हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI 010 का जून 2019 के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने वाले हैं। दोस्तों, इससे पहले मैं दो पार्ट बना चुका हूं क्वेश्चन पेपर की वीडियोस का, जिसके अंदर हमने पार्ट वन के अंदर में जून 2018 का क्वेश्चन पेपर सॉल्व किया था, पार्ट टू के अंदर में हमने दिसंबर 2018 का क्वेश्चन पेपर सॉल्व किया था। दोस्तों, ये जो क्वेश्चन पेपर होते हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। जितने ज़्यादा हम क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करेंगे उससे हम उतना ज़्यादा अपना syllabus को कवर कर पाते हैं। ठीक है, कम समय में मतलब syllabus को कंप्लीट करने के लिए एक तरह से ब्रह्मास्त्र के तौर पर ये काम करता है। और क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने का एक सबसे बड़ा जो प्लस पॉइंट होता है, सबसे बड़ा जो बेनिफिट होता है किसी भी स्टूडेंट के लिए, वो ये रहता है कि कोई भी क्वेश्चन जो एग्जाम में पूछा जा रहा है, किस तरह का पैटर्न है उसका, ठीक है, उसका पैटर्न क्या है, क्वेश्चन को किस तरीके से पूछा जा रहा है, उसका पैटर्न क्या है, किस तरीके से बनाया जा रहा है, क्वेश्चन को घुमा कर, टेढ़ा मेढ़ा, तोड़ मरोड़ कर किस तरह से पेश किया जा रहा है, प्रेजेंट किया जा रहा है, वो हमें समझ में आता है। और जब हमें वो समझ में आ जाता है कि इस तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तब हम आंसर अच्छे से लिखते हैं और अच्छे नंबर मिलते हैं। चलिए हम यहाँ पे आज का क्वेश्चन पेपर को स्टार्ट करते हैं, जिसमें हम बात करेंगे MHI 010 के जून 2019 के क्वेश्चन पेपर की। सबसे पहले हम अपने बुक का इंट्रोडक्शन लेते हैं। तो जो आपका MA History part two का जो बुक है आपका MHI 010, भारत में नगरीकरण, urbanisation in India, इसके अंदर में हम बात करते हैं कि भारत की नगरीय व्यवस्था किस प्रकार की है। नगरीय व्यवस्था मतलब क्या, नगरों का उदय किस प्रकार से हुआ, शहरों का उदय किस प्रकार से हुआ, शहर बने कैसे, नगर बने कैसे। ऐसा तो था नहीं ना कि एक बार में बन गया, गांव गांव से शहर बनता है, ठीक है, तो कैसे बना नगर, उसके बारे में हम यहाँ पे स्टडी करते हैं। और टाइम पीरियड की हम बात करें इसके अंदर में, तो हड़प्पा से लेकर पूरा औपनिवेशिक काल तक का जो पूरा समय है, लंबा समय, उसको हम यहाँ पे कवर करते हैं। ठीक है, तो इसके अंदर में थोड़ा सा टाइम पीरियड लंबा है, उसके कारण से थोड़ा सा चैप्टर भी टफ लगते हैं और एक दूसरे से इंटरलिंक नहीं करते, इसके कारण से थोड़ा सा ये बुक टफ है। तो इसको थोड़ा सा विशेष ध्यान दीजिएगा, इसके ऊपर में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने की देखिए कोशिश कीजिएगा। और पहले की वीडियोस जो पार्ट वन पार्ट टू है वो भी देखिएगा, प्लेलिस्ट के अंदर में आपको मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन के अंदर में जाओगे तो वहाँ पर प्लेलिस्ट मिलेगा MHI 010 का, जिसके अंदर में आपको उन लेसन्स की भी वीडियो मिल जाएगी। चलिए हम आगे स्टार्ट करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों, सबसे पहले हम क्वेश्चन पेपर की बात करें तो इस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने के लिए आपको तीन घंटे का समय मिलता है, सौ नंबर का पेपर है, पांच क्वेश्चंस को सॉल्व करने हैं, पाँच सौ वर्ड के अंदर में हर एक क्वेश्चन का आंसर लिखना है और एक क्वेश्चन की जो वैल्यू है बीस नंबर की होती है। चलिए हमारा पहला जो क्वेश्चन आता है, पहले क्वेश्चन के अंदर हम बात करते हैं कि नगरीय इतिहास क्या है, नगरीय इतिहास होता क्या है और इसके विभिन्न पहलुओं पर हमें प्रकाश डालना है, विभिन्न पहलुओं को हमें बताना है। तो नगरीय इतिहास को नॉर्मल आप इस तरीके से समझिए, किसी भी क्षेत्र को, किसी भी नगर को जब हम उस नगर के न्यायिक संस्थागत, न्यायिक संस्थागत, जनसंख्यिकी और सांस्कृतिक प्रक्रियाओं के अंदर में जो भी परिवर्तन हो रहा है उसका अध्ययन करते हैं तो उसको हम नगरीय इतिहास के तौर पर जानते हैं। न्यायिक संस्थागत क्या होता है कि जो भी संस्थाएं न्याय करती हैं उसके बारे में हम बात करते हैं।
जनसंख्या, जनसंख्या की मतलब क्या, जो भी जनसंख्या में परिवर्तन हुआ, बढ़ गया घट गया, ठीक है, तो बढ़ा तो क्यों बढ़ा, घटा तो क्यों घटा, उसके बारे में जब हम स्टडी करते हैं। कोई भी सांस्कृतिक प्रक्रिया हुई, कोई भी चीज़ सांस्कृतिक तौर पर कुछ भी चीज़ हुआ, धार्मिक तौर पर, सांस्कृतिक तौर पर, ठीक है, कोई भी कल्चर पार्ट हुआ, तो उसके अंदर में क्या चीज़ों के ऊपर इंपैक्ट पड़ा, किस तरह से चीज़ें हुई, ठीक है, तो उसके बारे में जब हम स्टडी करते हैं तो उसको हम नगरीय इतिहास के अंदर में रखते हैं। नगरीय इतिहास के जो पहलुओं को जब हम पहलुओं पहलुओं की बात करें तो उसको स्टडी करने का दो तरीके होते हैं। पहला तरीका ये होता है कि किसी भी ग्रामीण क्षेत्र से पलायन, ठीक है, पलायन किस प्रकार से हुआ, ठीक है, पलायन को स्टडी कर लो कि ग्रामीण क्षेत्र से पलायन किस प्रकार से रहा। या फिर दूसरा तरीका ये रहता है कि जो भी ग्रामीण क्षेत्र है उसकी बसावट क्या है, बसावट बसावट क्या है उसको स्टडी कर लो, तो आप नगरीय इतिहास को स्टडी करते हो, ठीक है। अब देखो नगरीय इतिहास के अंदर में जो मतलब जो बसावट होती है, नए नए प्रकार के बसावट मिलती है, अलग अलग जगहों पे अलग अलग तरह की बसावट मिलती है और समय के साथ इसमें परिवर्तन भी आता है और उन बसावटों से ही शहरों का जन्म होता है। जो नगर के अंदर में या फिर नगर के अंदर बात करो, ग्राम के अंदर में बात करो, जो बसावट होती है ना, वो बसावट मतलब जनसंख्या बसावट, उसके निर्माण, वही नगर का उदय कराते हैं, नगर का निर्माण कराते हैं, नगर के उदय में बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं। यहाँ पे साथ साथ ये भी बात करें कि नगरीय जो इतिहास का अध्ययन होता है ना, समय के साथ में, ठीक है, बदलता रहता है, ठीक है, समय के साथ साथ में अलग अलग विषयों की इसकी सीमाएं, मतलब एक सीमित सीमाएं नहीं है। जैसे आपने स्टडी किया किसी भी जगह को, आप जिस जगह पे रहते हो, मैं बुराड़ी में रहता हूँ, दिल्ली बुराड़ी में रहता हूँ, यहाँ पे आज से दस साल पहले मैंने एक स्टडी किया कि आ, हमारे घर के आसपास में क्या है, तो जिस जगह पे मेरा घर है बुराड़ी के अंदर में, वहाँ पे दस साल पहले तक आसपास में सिर्फ खेत हुआ करते थे, पालक की खेती होती थी और अलग अलग तरह की चीज़ों की खेती होती थी। पर आज दस साल बाद जो मैं जिस जगह पर रहता हूँ, यहाँ पर अगर मैं घर से बाहर निकल रहा हूँ तो मेरे घर के बाहर भी ट्रैफिक लग जाए इसकी एक संभावना रहती है, क्योंकि इतना ज़्यादा क्राउड हो गया, इतनी ज़्यादा बसावट हो गई है यहाँ पर, ठीक है। तो नगरीय इतिहास का जब भी हम स्टडी करते हैं ना, तो समय के साथ में वो चीज़ें परिवर्तन होती है, इस चीज़ को हमें ध्यान रखना होता है। साथ साथ में कि अध्ययन करते समय जो भी विषय को हम लेते हैं, जो भी विषय को हमने स्टडी किया, वो कभी भी बाउंडेशन बाउंडेड नहीं है कि इस चेंजेस नहीं होगा उसके अंदर में, वो समय के साथ उसके अंदर में भी परिवर्तन होता है, ठीक है। वो बाउंडेड विषय नहीं रहते, उसकी सीमाएं नहीं होती हैं, उसकी सीमाएं नहीं है कुछ भी, जो भी विषय है। फॉर एग्जाम्पल दिल्ली का हम एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे दिल्ली की जो जलापूर्ति है, अगर आप मान लो मुगलकालीन शाहजहानाबाद उस समय के टाइम पीरियड की बात करोगे, या फिर जब अंग्रेजों के टाइम पीरियड पर दिल्ली को बनाया बसाया जा रहा था उस टाइम पीरियड की बात करोगे, तो दिल्ली की जो जलापूर्ति जो मेनली डिपेंड थी वो यमुना नदी के ऊपर में बेस्ड थी, क्योंकि उस समय जो जनसंख्या था उसके हिसाब से यमुना नदी इनफ था उन सब चीज़ों के लिए। पर बाद में जब दिल्ली की जनसंख्या धीरे धीरे बढ़ने लगी, मुगल के बाद जब अंग्रेज आए, अंग्रेजों के समय पे और ज़्यादा बढ़ने लगी, तो क्या किया गया कि आर्टिफिशियल तालाबों का निर्माण किया गया, ठीक है, जो अप्राकृतिक तालाब होते हैं, कुएं होते हैं, उनका निर्माण किया जाने लगा दिल्ली की पानी की समस्या को दूर करने के लिए, क्योंकि उस समय पानी की समस्या आने लगी थी। और आज के करंट सिचुएशन में 2022 की अगर मैं बात करूं तो हम हरियाणा पंजाब जैसे शहरों से, मतलब जो आसपास में यूपी पंजाब से हम हरियाणा पंजाब नहीं यूपी हरियाणा से हम पानी लेते हैं, जो हम अपनी जलापूर्ति को पूरी कर सकें।
तो क्या हुआ, समय के साथ में उसकी कोई सीमा नहीं है कि उतने इतने दायरे में ही रहेगा, बढ़ेगा नहीं, ठीक है। तो जो भी टॉपिक्स को हम स्टडी करते हैं वो समय के साथ में परिवर्तन होता है। इसके अंदर में नॉर्मली हम बात करते हैं किस किस कारण से परिवर्तन होता है। तो सत्ता में जो परिवर्तन आया, मान लो कोई सरकार बनी, उसने कुछ ऐसा रूल पास कर दिया, न्यायिक जिसको हम कहते हैं, न्यायिक संस्थागत, ठीक है, या फिर कोई संपदा में वितरण हुआ, ठीक है, कोई संपदा के अंदर में कुछ चीज़ें चेंजेस आई, जो भी प्राकृतिक संपदा है, जो भी रिसोर्सेज है उसके अंदर में कुछ चेंजेस आई, सांस्कृतिक तौर पर कोई भूदृश्य में परिवर्तन आया, सांस्कृतिक भूदृश्य में परिवर्तन आया, उसके कारण से जनसंख्या में परिवर्तन आया, उसके कारण से भी होता है। साहित्यिक परिवर्तन, कला परिवर्तन, जनसंख्या परिवर्तन, इनके कारण से भी यहाँ पर नगर इतिहास के ऊपर में प्रभाव पड़ता है। तो आप इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर सकते हो, अच्छे नंबर मिलेंगे, बहुत अच्छे से आपको समझ में आ जाना चाहिए। यहाँ पे दूसरा जो हम अगर क्वेश्चन पेपर कुछ दो क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, सॉरी, दूसरे क्वेश्चन में हम बात करते हैं हड़प्पा संस्कृति के नगरों की संरचना पर प्रकाश डालिए। देखिए ये वाला जो क्वेश्चन है, मैं आपको एक रिक्वेस्ट करूंगा कि आप पीछे की जो दो वीडियोस मैंने डाली हैं, जून 2018 के क्वेश्चन पेपर की और दिसंबर 2018 के क्वेश्चन पेपर की, उसको एक बार ध्यान से बैठकर सॉल्व कर लीजिए, ठीक है। आप वीडियो देखिए पूरा, प्लेलिस्ट के अंदर में डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से आप देखिए और उसको सॉल्व कर लीजिए। रीज़न ये रहेगा कि बहुत सारे क्वेश्चन रिपीटेड होने वाले हैं। जैसे ये क्वेश्चन है हड़प्पा संस्कृति के नगरों की संरचना के ऊपर प्रकाश डालिए, ये जो क्वेश्चन है आपको दिसंबर 2018 का जो क्वेश्चन पेपर मैंने कल सॉल्व करवा के डाला था, उसके अंदर में क्वेश्चन नंबर दो के अंदर में ही ये वाला क्वेश्चन था, तो आप वहां से भी इसको देख सकते हैं। तो यहाँ पे नॉर्मली बात किया जा रहा है कि सांस्कृतिक हड़प्पा नगरों की संरचना किस प्रकार का था। तो देखो कि संरचना के अंदर में वहां पे विभेद मिलता है। विभेद किस प्रकार का, दुर्ग और निचला शहर था, ठीक है। दुर्ग शहर क्या था, ऊंचाई पे बसा हुआ था, निचला शहर नीचे में बसा हुआ था, ठीक है। किलेबंदी तौर पे बनाई गई थी। किलेबंदी का क्या रीजन होता होगा, बाढ़ वाड़ से बचाव के लिए, ठीक है, सीमा सुरक्षा के लिए, विदेशी आक्रमण से रक्षा के लिए, ये चीजें रहती होंगी मन में। साथ साथ में जो घरों का निर्माण किया जा रहा था, तो कच्ची ईंटों का, जो ईंट होती थी वो कच्ची ईंटों से उसका निर्माण किया जा रहा था। कच्ची ईंटों के साथ साथ में सबसे पहले नीचे में बेसिस बेस बनाया जाता था, फिर ऊपर में पक्की ईंटों का निर्माण किया जाता था, चबूतरों का निर्माण किया जाता था, घरों के साथ साथ में नालियों का निर्माण किया जाता था, ठीक है। ये ऐसा नहीं होता था कि पहले घर बन गए बाद में नाली बन रही है, ठीक है। जल निकास प्रणाली के ऊपर में विशेष ध्यान दिया गया, ठीक है। स्नानागार बनाए गए, ठीक है। तो वो जो दुर्ग और निचला शहर है वो आपस में विभेद को भी दिखाता है। विभेद मतलब क्या, ऊंच नीच, ये सब चीज़ें कि उच्च वर्ग का रहा होगा, ये निम्न वर्ग का रहा होगा, ये भी चीज़ें यहाँ पे हमें देखने के लिए मिलता है। तो उस वाले जो मैंने करवाया था दिसंबर दो हज़ार अठारह के क्वेश्चन पेपर के अंदर में, उसमें बहुत अच्छे से मैंने बता रखा है, तो वहां पर एक बार देख लें, आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है, जिससे वो वाला क्वेश्चन पेपर भी आपका सॉल्व हो जाएगा और ये भी सॉल्व होता है, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड, जहां पे हम बात करते हैं उत्तरी भारत में प्रारंभिक ऐतिहासिक नगरों की विशेषता। देखो अब उत्तर भारत के अंदर में जो भी नगर रहे उनकी विशेषता क्या थी, तो नॉर्मली अगर हम कभी भी किसी भी जगह की नगर विशेषता की अगर हम बात करेंगे तो आप किन चीज़ों के ऊपर में बोलोगे, सबसे पहले बोलोगे आकार के ऊपर में कि उसका आकार किस प्रकार का है, ठीक है। उसके बाद बात करेंगे हम किलेबंदी के बारे में, ठीक है, किलेबंदी के बारे में कि उसकी किलेबंदी किस प्रकार की है। फिर हम बात करते हैं घर के बारे में, वहाँ पे जो घर है, बसावट है, वो किस प्रकार का है।
ठीक है, उसके बाद अगर हम बात करेंगे तो उनके जो उद्योग हैं या फिर जो भी उनका रिसोर्स है उसके बारे में हम बात करते हैं। जैसे शिल्प उद्योग हो गया, ठीक है, तो शिल्प मतलब कृषि व्यवस्था है तो कृषि व्यवस्था के बारे में बात करेंगे, उद्योग है तो उद्योग के बारे में बात करेंगे, इंडस्ट्रीज है तो इंडस्ट्रीज के बारे में बात करेंगे, या फिर कोई कलात्मक तौर पर विशेष आगे हैं तो उसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो इन पॉइंट्स के ऊपर में हमेशा हमें इनको आंसर देना होता है। ठीक है, तो यहाँ पे जैसे आप बात करोगे तो नगरीय केंद्र के आकार का जो संबंध है उसके बारे में जानकारी तो बहुत कम उपलब्ध है उत्तर भारत के स्पेशली के संदर्भ में, पर नगर जो होते थे वो किले बंद आकार के हमें मिलते थे। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे देखोगे कौशाम्बी का जो किला बंद क्षेत्र था वो 25 हेक्टेयर के अंदर में फैला हुआ था। कौशाम्बी का अगर किलेबंद क्षेत्र का 25 हेक्टेयर के अंदर में फैला हुआ था, पर वहीं पे भीटा का अगर हेक्ट भीटा का अगर क्षेत्र को देखोगे तो भीटा का जो क्षेत्र था वो 5 हेक्टेयर में फैला हुआ था। तो इससे ये भी पता चलता है कि दोनों स्थल जो थे उसमें समानता ही नहीं मिलती थी, उनमें कई जगहों पे विभिन्नताएं देखने के लिए मिलती है, डिफरेंसेस देखने के लिए मिलता है। कई बार हम जैसे पढ़ते हैं तो स्टडी करते हैं कि हाँ ये भी इस तरह का रहा होगा, ये भी इस तरह का रहा होगा, तो दोनों सिमिलर हैं। तो सिमिलर क्षेत्र के आकार में यहाँ पे सिमिलरिटी नहीं देखने के लिए मिलती है। बसावट की जो दीवारें होती थी वो बाहर की ओर फैली होती थी, मतलब जैसे जो सीमाएं हैं, जैसे फॉर एग्जाम्पल दिल्ली की, यहाँ पे दिल्ली की सीमाएं ये हैं, पर फिर भी इसके जो आसपास का क्षेत्र है वो दिल्ली एनसीआर के अंदर में आता है। मतलब क्या, बसावट की जो दीवारें हैं, ठीक है, उस दीवारों के बाहर तक फैली हुई थी, मतलब जो सीमाएं हैं उसके बाहर तक फैली हुई थी। तो जो भी किले होते थे उसके बाहर तक भी उनका बसावट फैला हुआ रहता था। ठीक है, जैसे अब यहाँ पे बात करोगे उत्तर भारत के अंदर में मथुरा की जो दीवारों की ऊंचाई होती थी, किलेबंदी की ऊंचाई होती थी, पंद्रह मीटर तक की ऊंचाई यहाँ पर रखी जाती थी। ठीक है, यहाँ पे साथ साथ में देखोगे नगरों की जो प्राचीर होते थे जो बनाए जाते थे किलेबंदी के लिए, दीवारें खड़ी की जाती थी, वो बाढ़ के लिए, आक्रमणकारियों की सुरक्षा के लिए वहां पर विशेष तौर पर उसका निर्माण किया जाता था। नगरों का जो फैलाव है उसके साक्ष्य मिलते हैं। तक्षशिला घाटी के अंदर में कई जगहों पर हमें नगरों के फैलाव के साक्ष्य मिलते हैं कि नगर धीरे धीरे विस्तृत हुआ। मान लो पहले इस क्षेत्र तक ही था, बाद में धीरे धीरे यहाँ पे बढ़ा, फिर यहाँ पे बढ़ा, इस तरह से नगरों के फैलाव का वहां पे साक्ष्य हमें तक्षशिला घाटी के अंदर में मिलता है। सार्वजनिक नलियां, नालियां, ठीक है, जो नालियां बनाई जाती थी सार्वजनिक नालियां के हमें साक्ष्य मिलते हैं। पत्थर के कुओं का साक्ष्य मिलते हैं, तालाब के साक्ष्य मिलते हैं, ठीक है, जो वहाँ के एक नगर विशेषताओं के तौर पे दिखाए जाते हैं। नगर और कस्बों के अंदर में सार्वजनिक और आर्थिक भवनों, धार्मिक भवनों का वहाँ पे साक्ष्य हमें मिलते हैं कि नगर के अंदर में जो सार्वजनिक रूप से भवन, जो सामुदायिक भवन होते थे, सार्वजनिक भवन होते थे, उसके प्रमाण मिलते हैं। धार्मिक भवनों का निर्माण कराया जाता था, उसके हमें प्रमाण मिलते हैं। तो उत्तर भारत के अंदर में जो ऐतिहासिक नगर विशेषता थी उसको यहाँ पे आप डिस्क्राइब इस तरह से कर सकते हो। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर, जहां पे हम बात करते हैं उत्तर गुप्त काल में विनगरीकरण के सिद्धांत को समझाइए। अब विनगरीकरण होता क्या है, ठीक है, सबसे बड़ा क्वेश्चन तो ये है। अब देखो जो मैं कह रहा था ना आपको स्टार्टिंग में पैटर्न ऑफ द क्वेश्चन हमें समझने की जरूरत है। अब यहाँ पे अगर क्वेश्चन में विनगरीकरण की जगह कुछ और ऐड करता तो शायद आपको समझ में आ जाता। आप क्या करोगे, आप इंग्लिश वाले Question Paper पे जाओगे, विनगरीकरण का मतलब ढूंढोगे। अगर जिस बच्चे ने अच्छे से स्टडी नहीं किया है तो ठीक है, उसके लिए तो यही रहेगा। पर विनगरीकरण को कई सारे और नामों से भी जाना जाता है। अगर यहाँ पे विनगरीकरण आया, अगर विनगरीकरण आपको पता भी होता तो यहाँ पे अगर मान लो आपसे पूछ लिया था प्रतिनगरीकरण क्या होता है, तो आप क्या करते, ठीक है, अगर यहाँ पे पूछ लिया जाता प्रतिनगरीकरण क्या होता है, तो अब अब वहाँ पे क्या करते हैं आप, प्रतिनगरीकरण का मतलब क्या होता है, तो प्रतिनगरीकरण भी विनगरीकरण को ही कहा जाता है। यहाँ पे अगर पूछ लिया जाता है आपको नगर ह्रास क्या होता है, ठीक है, नगर हास, ठीक है, नगर हास क्या होता है, तो भी उसका मतलब यही है। ठीक है, यहाँ पे अगर नगर हास आपको चलो चलो समझ में आ गया, तो यहाँ पे पूछ लिया जाता है कस्बों का हास क्या होता है, कस्बे जो थे कस्बों का हास क्या होता है, तो भी उसका मतलब यही है। चलो ये भी आपको पता है। तो यहाँ पे अगर आ जाए जीवन शैली का हास, ठीक है, जीवन शैली, जीवन शैली का हास हुआ तो उसका मतलब क्या हुआ, तो उसका मतलब भी यही है। तो अगर इनमें से कोई भी नाम से अगर क्वेश्चन पूछा जाता है तो उसके अंदर में हम यही आंसर लिखने वाले हैं, क्वेश्चन फोर का ही आंसर यहाँ पे हम बताने वाले हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखो विनगरीकरण मतलब होता क्या है, एक विनगरीकरण का सिंपल सा मतलब ये कि जनसंख्यिकी और सामाजिक प्रक्रिया में एक मतलब एक तरह का जनसंख्यिकी और सामाजिक प्रक्रिया है जिसके द्वारा लोग शहर के क्षेत्रों से ग्रामीण क्षेत्रों में चले जाते हैं। ठीक है, आज के समय में दिल्ली के अंदर में बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन है। ठीक है, मैं कल रात की अपने घर की बात बताता हूँ, मेरे फादर मुझसे कहते हैं कि यार दिल्ली के अंदर में बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन हो रहा है, बीमारी फैल रही है, ठीक है, अभी कोरोना के नए वायरस आ रहे हैं, तो उसके कारण से हमारे लिए बेटर ये है कि हम अपने गाँव वाले घर में चले जाएँ, वहाँ पर कुछ समय रहें, एक तरह से छुट्टियाँ इंजॉय करें, महीने डेढ़ महीने दो महीने, फिर वापस आके दिल्ली में वापस शिफ्ट हो जाए, दिल्ली में रहने लगे। ठीक है, तो ये क्या है, नगरों से हम क्या जा रहे हैं, हम ग्राम के तौर पे जा रहे हैं, ग्राम गांव की तरफ जा रहे हैं ना, तो उस पूरे प्रक्रिया को हम विनगरीकरण कहते हैं। नगरीकरण मतलब क्या, नगरों का निर्माण करना, नगरों की ओर जाना, नगरीकरण मतलब नगरों की ओर जाना ग्राम से, और विनगरीकरण मतलब क्या, नगर से गांव की ओर जाना। ठीक है, समझ में आता है, मतलब उसका उल्टा, नगरीकरण का जस्ट उल्टा विनगरीकरण कहलाता है, प्रतिनगरीकरण भी यही कहलाता है, नगर हास भी यही कहलाता है, कस्बों का हास भी यही कहलाता है। ठीक है, उसके बाद में जीवन शैली के अंदर में हास भी यही कहलाता है। ठीक है, समझ में आता है। अब देखो यहाँ पे हमने समझ में आ गया कि विनगरीकरण है क्या, तो एक जनसंख्या और सामाजिक प्रक्रिया है जिसके अंदर में लोग शहर से गांव की ओर चले जाते हैं, ग्राम की ओर चले जाते हैं। ठीक है, अब देखो लोग जो शहर से ग्राम समुदाय की ओर पलायन करते हैं, ठीक है, उसको मतलब एक तरह से शहरीकरण का विपरीत है, नगरीकरण का शहरीकरण का विपरीत है। ठीक है, इसके कारण से लोग क्या करते हैं, गाँव से मतलब शहर से गाँव की ओर चले जाते हैं। ये गंगा के मैदानों के क्षेत्र में जो मतलब बहुसंस्कृति थी उसके कारण से भी देखने के लिए मिलता है। जो गंगा स्पेशली ये सारी चीज़ें कहाँ मिली, तो गंगा के जो जो आसपास का जो क्षेत्र था, गंगा के आसपास का जो क्षेत्र था गंगा नदी के, वहाँ पे हमें बहुसंस्कृति प्रथा देखने के लिए मिलती है, अलग एक से ज़्यादा संस्कृति का वहाँ पे साक्ष्य मिलते हैं, जिसके कारण से वहाँ पर ये चीज़ें विनगरीकरण का साक्ष्य हमें मिलता है। ठीक है, साथ साथ में ये भी देखोगे, अभी देखो ये जो है चीज़ जितने भी चीज़ें मैं बता रहा हूँ यहाँ पे ना इस क्वेश्चन के अंदर में, एक तरह से हम पहले प्रूव करने की कोशिश कर रहे हैं कि हाँ ऐसा ऐसा है, लास्ट में जाकर हम बोलेंगे नहीं ऐसा नहीं है। ठीक है, तो ये भी थोड़ा सा ध्यान में रखना। तो विनगरीकरण हमें समझ में आया कि विनगरीकरण होता क्या है, तो इसके अंदर में क्या क्या चीज़ें बताते हैं हम। तो भैया गंगा के आसपास के जो क्षेत्र थे वो बहुसंस्कृतिवादी थे। बहुसंस्कृतिवादी क्या होते हैं, जहाँ पे एक से ज़्यादा संस्कृति थी, ये नहीं कि एक ही कल्चर के लोग रह रहे, अलग अलग कल्चर के लोग रहते थे, जिसके कारण से भी वहाँ पर शहरीकरण भी बनता है और वहाँ पर उसके कारण से नगरी विनगरीकरण भी हमें देखने के लिए मिलता है। सांस्कृतिक विकास हुआ, संस्कृतियों का विकास हुआ, लगभग 200 वर्षों तक रहा। जो सांस्कृतिक विकास रहा गंगा के आसपास का क्षेत्र का, उत्तर गुप्त काल के क्षेत्र का, वो ऑलमोस्ट 200 वर्षों तक उनका विकास होता रहा, 200 वर्षों तक उसका विकास रहा, स्तर रहा, वो देखने के लिए मिलता है। निवासियों के जीवन शैली का ह्रास होना शुरू होता है विनगरीकरण के कारण से, और उसके कारण से जीवन शैली में जब ह्रास होता है तब वो विनगरीकरण की ओर बढ़ते हैं, ठीक है, शहर से गाँव की ओर आते हैं। जीवन शैली में ह्रास मतलब क्या, आज जो आपका लिविंग ऑफ स्टैंडर्ड है वो जब गिरने लगे, ठीक है, तो वो हम क्या करेंगे, गांव की ओर जाएंगे। दिल्ली के अंदर में हम आए क्यों थे, तो दिल्ली के अंदर में भाई हमारी सुविधा मिल रही थी, चीज़ें मिल रही थी। अगर यहाँ पे वो चीज़ें नहीं है तो हम क्या करेंगे, गांव के अंदर में जाना शुरू करेंगे, दूसरी जगह जाकर बसना शुरू करेंगे। यहाँ पे ऑक्सीजन नहीं है, आप मर रहे हो तो मरने वाले जगह पे थोड़ा ना रहोगे, आप जाओगे ना भाई दूसरी जगह पे जहाँ पे आपका जीवन मिले, ठीक है। तो ये जीवन शैली के अंदर में ह्रास की यहाँ पर बात करते हैं, जिसके कारण से विनगरीकरण देखा जाता है। आर एस शर्मा करके जो आपके इतिहासकार हैं वो कहते हैं कि सामंती व्यवस्था, भारत के अंदर की अगर हम बात करें तो यहाँ पे सामंती व्यवस्था को भी जिम्मेदार माना जाता है विनगरीकरण का। जब सामंती व्यवस्था आई तो नए नए शासक उत्पन्न होने लगे, ठीक है, उनके पास पावर आते चली गई सामंतों के पास में, जिसके कारण से भी विनगरीकरण हमें देखने के लिए मिलता है, ठीक है। कैनेट करके एक और इतिहासकार आते हैं, वो भी कहते हैं कि खराब भौतिक अवशेषों का, जो खराब भौतिक अवशेष रहे, ठीक है, उसके कारण से, उसके आधार पर विनगरीकरण का ह्रास होता है, नगरीकरण का ह्रास होता है, ये माना जाता है। विनगरीकरण का आरंभ होता है और नगरीकरण का ह्रास होता है, ये उन्होंने माना कैनेट ने, ठीक है। वाराणसी के स्थित अगर राजघाटों की बात करो, जो वहाँ पे राजघाट थे, उसका जो अगर टाइम पीरियड देखोगे तो 300 से लेकर 700 के आसपास, 700 ईसा के आसपास का टाइम पीरियड रहता है, जहाँ पे उसकी जो बसावट है, योजनागत बसावट की गई थी वाराणसी के आसपास में। वास्तुकला का क्षेत्र में उन्नति की गई थी, वहाँ पे बहुत ज़्यादा उन्नति हुई। घरों को जो भी बनाया गया योजनाबद्ध तरीके से बनाया गया, योजना के अनुसार घरों का निर्माण किया गया। संरचनाओं के अंदर में स्तंभों का देखते हैं, हॉल वॉल जो भी बनाए जाते थे, अभी जो भी इमारतें बनाई गई उसके अंदर में स्तंभों का निर्माण किया गया। ईंट के बने हुए कुएं नालियां हमें मिलती हैं। तो ये एक साक्ष्य दिखाता है उत्तर भारत उत्तर गुप्त काल का कि विनगरीकरण अगर हो रहा होता तो इतना ज़्यादा विकास नहीं करता, ठीक है। विनगरीकरण नहीं हुआ जिसके कारण से इतना ज़्यादा विकास किया। तो यहाँ पर यह भी कहा जाता है कि जहाँ पर नगरों का अस्तित्व है, ठीक है, जहाँ पर नगरों का हमें साक्ष्य मिलते हैं कि नगर इस प्रकार से थे, तो वहाँ पर यह कहना कि विनगरीकरण हुआ वो गलत होगा, ठीक है। तो वहाँ पर नगरीकरण के साक्ष्य हमें मिलते हैं, ठीक है, समझ में आता है। नॉर्मल सा इस क्वेश्चन के अंदर में आपको बस ये बताना है कि उत्तर गुप्त काल के अंदर में विनगरीकरण का सिद्धांत था या नहीं था। तो कई सारे इतिहासकार इसको सपोर्ट करते हैं, जैसे आप देखोगे आर एस शर्मा ने बोला कि भैया सामंती व्यवस्था के कारण से विनगरीकरण हुआ, पर वहीं पे कैनेट कहते हैं कि खराब भौतिक अवशेष के कारण से विनगरीकरण देखा जा सकता है, ठीक है, या फिर नगरीकरण का ह्रास देखा जा सकता है। और अलग अलग साक्ष्य के आधार पर हम यहाँ पे तुलना करते हैं, ठीक है। ऊपर में जैसे मैंने बोला कि बहुसंस्कृति थी, ये सारी चीज़ें थी, तो उसके कारण से शायद लोग एक जगह से दूसरी जगह चले गए होंगे, जीवन शैली के अंदर में ह्रास हुआ होगा तो उसके कारण से लोग एक जगह से दूसरी जगह चले गए होंगे। पर नीचे में जब हम वाराणसी की बात करते हैं तो किस तरह से उसका क्षेत्र का विस्तार हुआ, किस तरह का उसके क्षेत्र की बनावट थी, किस प्रकार की बसावट थी, किस प्रकार से जनसंख्या में परिवर्तन हो रहा था, तो वो दिखाता है कि वहाँ पर विनगरीकरण नहीं हुआ, ठीक है। तो ये आप यहाँ पे एक्सप्लेन करोगे, ठीक है। चलिए हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। जो आपका क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, तो वो उसके अंदर में नॉर्मली टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन है, तो टिप्पणी बेस वाला क्वेश्चन आप खुद कर सकते हो।
अगला क्वेश्चन हमारा था क्वेश्चन नंबर सिक्स, जिसके अंदर हम बात करते हैं विजयनगर काल में शहरी प्रक्रियाओं के विकास की समीक्षा कीजिए। विजयनगर के अंदर में शहरी प्रक्रिया किस तरह से शहरों का विकास हुआ उसके बारे में अगर हम बात करें तो ये वाला जो क्वेश्चन है मैंने पीछे करवा चुका हूँ, ठीक है। अगर अभी तक आपने नहीं देखा है वो वाला क्वेश्चन पेपर की वीडियो तो देख लें, मैं दो बार रिक्वेस्ट तीन बार रिक्वेस्ट कर चुका हूँ। दिसंबर दो हज़ार अठारह का क्वेश्चन पेपर है उसके अंदर में क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर में, ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर में ये वाला क्वेश्चन मिल जाएगा, तो वहाँ से जाइए, वहाँ पे देखिए, उस क्वेश्चन पेपर के अंदर में आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। अब देखो नॉर्मली विजयनगर की शहरी प्रक्रियाओं के बारे में बात करें तो किस प्रकार का शहर का विकास हुआ, विजयनगर को विकास के लिए ही जाना जाता है नॉर्मली, ठीक है। वहाँ पे सैन्य व्यवस्था किस प्रकार की थी, सैन्य को रख रखाव के लिए क्या चीज़ें की जाती थी, विजयनगर के जो किले बनाए गए वो किस प्रकार से बनाए गए, किले बनाते समय किन चीज़ों का ध्यान रखा गया, नगरों के विकास के लिए अलग अलग जगह से व्यापारी वर्गों को लाया गया, ठीक है, तो उसके लिए क्या प्रबंध किए गए, तो उसके बारे में यहाँ पे आपको डिफाइन करना है, बताना है, पूरा डिस्क्राइब करना है। तो वो जो लास्ट मैंने क्वेश्चन पेपर करवाया था ना MHI 10 का जून दिसंबर 2018 के, उसमें मैंने करवा रखा है क्वेश्चन नंबर फोर के अंदर में, तो आप वहाँ पर देख लें, आपको समझ में आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर बढ़ते हैं। तो मुगल काल में आगरा शहर का विकास, ठीक है, मुगल काल के अंदर में आगरा शहर का विकास किस प्रकार से हुआ, इसके अंदर में एक क्वेश्चन आ जाता है। तो आगरा शहर का अगर देखोगे ना तो लगभग माना जाता है कि 100 वर्षों से अधिक समय तक आगरा क्या थी, मुगलों की राजधानी के तौर पर जानी गई, ठीक है। पंद्रह वर्षों तक, ठीक है, इसके बाद पंद्रह वर्षों तक क्या था, फतेहपुर सीकरी राजधानी के तौर पर रही, पंद्रह वर्षों के लिए फतेहपुर सीकरी राजधानी के तौर पर रही। और इन सब के बाद में लास्ट में क्या होता है कि शाहजहानाबाद को आगरा का मतलब राजधानी के तौर पर स्थगित कर दिया जाता है, आगरा से शाहजहानाबाद चला जाता है। जो ये पूरा जो क्षेत्र है गंगा जमुना दोआब का विस्तृत क्षेत्र के तौर पे जाना जाता है। आगरा का जो शहर है पूरा गंगा जमुना दोआब के क्षेत्र में आता है, ठीक है। एक जीवंत संस्कृति के तौर पर यहाँ पे देखा जाता है कि जीता जाता जागता शहर के तौर पे इसको जाना जाता है। जो दोआब का क्षेत्र है, पूरा गंगा जमुना दोआब का क्षेत्र है, वो व्यापारिक और नौ परिवहन के तौर पर जाना गया, ठीक है, व्यापार के लिए केंद्र के तौर पर उभरा। और नौ परिवहन मतलब क्या होता है कि जहाँ पे आने जाने का जलमार्ग का साधन था, ठीक है, एक जगह से दूसरी जगह आने जाने के लिए जलमार्ग का भी उपयोग किया जाने लगा, ठीक है। एक जीवंत वाणिज्य शहर के तौर पर उभरा था, जीवंत मतलब एक वाणिज्यिक शहर के तौर पर जहां पर इंडस्ट्रीज थी उसके तौर पर उभर रहा था ये, ठीक है। यूरोपीय व्यापारी का केंद्र भी तौर पर था, यूरोपीय व्यापारियों का भी एक व्यापारिक केंद्र के तौर पर ये जाना गया। यहाँ पे महल, उद्यान, मस्जिद का निर्माण कराया गया अलग अलग राजाओं के द्वारा। जैसे शेरशाह ने बादलगढ़ किले के अंदर में मरम्मत कराई थी, जो भी उसका रख रखाव के लिए मरम्मत कराई कराई गई थी। अकबर द्वारा भी कई किलों का निर्माण किया गया, जिसके अंदर में देखोगे आप तो बंगाल अकबर द्वारा भी कई तरह के किलों का निर्माण किया गया और उन किलों के अंदर में बंगाल और गुजरात शैली के 500 से ज़्यादा संरचनाओं का साक्ष्य मिलते हैं। अकबर अकबर द्वारा जो भी किले को निर्माण किया गया, इसके बारे में आपको पता कैसे चलता है तो अब्दुल फजल की कई सारी पुस्तकें लिखी गई अब्दुल फजल के द्वारा, अकबरनामा, ये बाकी चीज़ें अकबर के टाइम पीरियड के अंदर में, तो उसके अंदर में इनका जिक्र मिलता है।
साथ साथ में आगरा किला जो था पूरा यमुना नदी के पश्चिमी तट के ऊपरी भाग पर स्थित था, ठीक है, जिसके कारण से एक अलग उसका उभार था, अलग तरीके से देखा जा सकता है। तो पूरा आगरा किला अलग तरीके से उसका विशेष महत्व वहाँ पे हम देखने के लिए मिलता है, ठीक है। तो इस तरह से आप आगरे के जो किले शहर का विकास किस प्रकार से हुआ, किन चीज़ों का ध्यान रखा गया, किस तरह से उसकी खासियत थी, उसको आप यहाँ पे डिस्क्राइब कर सकते हो, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एट। हम यहाँ पे बात करते हैं औपनिवेशिक शासन के दौरान प्रेसिडेंसी नगरों का उद्भव किस प्रकार से हुआ, उसका विकास किस प्रकार से हुआ, उसका आलोचनात्मक हमें टिप्पणी करनी है, समीक्षा करना है। अब देखो प्रेसिडेंसी नगर होते क्या हैं, जो मतलब औपनिवेशिक टाइम पीरियड के अंदर में जब ईस्ट इंडिया कंपनी खत्म हो जाती है और ईस्ट इंडिया कंपनी के बाद मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथ में ही मान लो, तो उस समय पे नगरों का निर्माण किया जा रहा था, ठीक है, जो उनके अधिकारी थे उनके लिए नगर बनाए जा रहे थे, तो उसको प्रेसिडेंसी नगर के तौर पे जाना गया। तो नॉर्मली अगर आप इसके बारे में बताते हो, इसके आंसर को लिखते हो, तो इसके अंदर में तीन क्षेत्रों का जिक्र आता है। पहला आता है मद्रास का, मद्रास मद्रास हो गया, मद्रास का उद्भव किस प्रकार से हुआ, मद्रास चेन्नई का उद्भव किस प्रकार से हुआ। दूसरा यहाँ पर आता है बंबई का, मुंबई बंबई, ठीक है, बंबई का उद्भव किस प्रकार से हुआ। तीसरा आता है कलकत्ता का, ठीक है, कलकत्ता का। तो ये तीन चीजों को आपको डिस्क्राइब करना है। अगर मद्रास की हम बात करते हैं तो मद्रास क्या था, एक आधुनिक शहर था, आधुनिक समय में चीन के नाम से जाना, चेन्नई के नाम से जाना जाता है, और इसका जो उद्भव देखा जाता है चेन्नई का, ठीक है, या मद्रास का, सोलह सौ उनचालीस से लेकर चालीस के बीच में इसका उद्भव हमें देखने के लिए मिलता है। औपनिवेशिक केंद्र के तौर पर मद्रास उभरा, ठीक है, औपनिवेशिक केंद्र के तौर पर जाना गया कि भैया ये औपनिवेशिक केंद्र है। साथ साथ के अंदर में यहाँ पे fort Saint George, fort Saint George नामक बस्ती का निर्माण किया गया, केंद्र बनाया गया, मतलब उसका जो पूरे शहर का जो केंद्र बिंदु था फोर्ट सेंट जॉर्ज जो किला था वो माना गया, ठीक है। यूरोपीय बाजार के अंदर में रेडीमेड कपड़ों का निर्यातक के तौर पर जाना गया, ठीक है, निर्यातक के तौर पर इसका विकास हुआ। सत्रहवीं अठारहवीं शताब्दी के अंदर में फोर्ट सेंट जॉर्ज का विस्तार किया गया, ठीक है, जो आसपास के जो क्षेत्र थे उसका भूमि पर अधिकार किया गया, जो मतलब जो किले का विकास करने के लिए जो आसपास के जो क्षेत्र थे, जितने भी आसपास के क्षेत्र थे उसके भूमि पर अधिकार किया गया, ठीक है, उसका विस्तार किया गया, उसको खरीदा गया, हटाया गया, जो भी कह सकते हो आप। और ऑलमोस्ट ये कहा जाता है कि पंद्रह से ज़्यादा गाँवों को वहाँ पे हटाया गया था किले के विकास के लिए, सेंट फोर्ट जो किला था उसके लिए। उसके बाद हम बात करें तो यहाँ पे श्वेत और अश्वेत नगरों के अंदर में विभाजित किया गया और श्वेत और अश्वेत नगरों का निर्माण किया गया चेन्नई के अंदर में। बंबई की अगर मैं बात करूं तो बंबई टोटल सात द्वीपों से मिलकर बना हुआ है, ठीक है, और ये उन सोलह सौ इकसठ के अंदर में, ठीक है, सोलह सौ इकसठ में पुर्तगाल के द्वारा, ठीक है, जो चार्ल्स किंग चार्ल्स थे, चार्ल्स द्वितीय, उनको गिफ्ट किया गया था, उनको गिफ्ट दिया गया था। गिफ्ट क्यों गया था, एक तरह से दहेज मान लो, जो कैथरीन थी, ठीक है, वो पुर्तगाली थी, और कैथरीन की जब शादी हुई किंग चार्ल्स से, ठीक है, तो उसके कारण से वहां पे ना मुंबई को गिफ्ट किया गया था, ले लो भैया तुम बंबई ले लो। और बंबई टोटल क्या था, सात द्वीपों में बना हुआ था, सात छोटे छोटे द्वीप थे। बाद में अंग्रेजों ने इसको क्या किया, एक बंदरगाह के तौर पर इसको विकसित किया, धीरे धीरे जोड़ा, ठीक है, बीच में मिट्टी भरी, ऐसा करके जो भी का, काम किया, उसके बाद बंबई यहाँ पर बनता है, ठीक है, समझ में आता है। ये तो हो गया नॉर्मल आपका बंबई हो गया, इधर हमें समझ में आ गया भैया ये इस तरह से बना।
तो उसके बाद क्या हुआ, यहाँ पे नियंत्रण स्थापित करने के लिए दहेज में मिला है तो दहेज में थोड़ा ना भैया कि आप एकदम गए राजा महाराजा की तरह रहने लगे, तो दहेज में मिला है तो उसके ऊपर नियंत्रण स्थापित करने के लिए बम्बई पे तो उन्होंने कारखानों का निर्माण किया, कई तरह के किलाओं का निर्माण किया, ठीक है। उन कारखानों के अंदर में निर्माण करने से क्या हुआ कि नौकरियां लोगों की मिली, वहाँ पर रोजगार मिले, अलग अलग तरह से विकास होना शुरू हुआ। और उन कारखानों के निर्माण के साथ साथ में ही बॉम्बे फोर्ट का भी निर्माण किया जाने लगा, ठीक है। बॉम्बे फोर्ट के नाम से उसको जाने जाने जाना, जाना जाने लगा। और 19वीं शताब्दी के मध्य तक में कपड़ा बाजार के तौर पर इसको विकसित किया गया, ठीक है। अफीम का भी सबसे बड़ा व्यापार के तौर पर बम्बई को माना गया, ठीक है। और प्रमुख बंदरगाह के तौर पर बम्बई को विकसित किया गया कि भैया प्रमुख बंदरगाह है। और शहर को महानगरीय केंद्र के तौर पर जाना गया कि ये जो शहर है महानगरीय केंद्र है उसके तौर पर इसको जाना गया और आज भी उसी नाम से जाना जाता है, महानगर के नाम से। कलकत्ता की अगर हम बात करें तो कलकत्ता का जो विकास है या उद्भव है, ये मुर्शिदाबाद जो ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथ में जाना, मतलब मुर्शिदाबाद की जो सत्ता थी ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथ में जाना, वहाँ से इसका स्टार्ट होता है। यहाँ पे कारखानों का निर्माण किया गया। कारखानों के निर्माण के लिए भगीरथ जो नदी थी उसके आसपास के क्षेत्र को अधिकार में लिया गया। उसके अंदर में तीन गांव की जो जमीन थी, जमींदारी थी, उसको खरीदा गया। तीन गांव की जमींदारी, भगीरथ नदी के आसपास की तीन गांव की जमींदारी को खरीदा गया। जो किले, जो किलों का निर्माण किया गया, किलेबंद कारखानों का निर्माण किया गया था। जितने भी कारखाने बनाए गए थे कलकत्ता के आसपास में, वो किलेबंद कारखानों का निर्माण किया गया। इसका रीजन ये था कि सुरक्षा की दृष्टि से, क्योंकि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह कुछ समय पहले हुआ था, उसके कारण से जितने भी भवन बनाए जा रहे थे वो किलेबंद भवनों का निर्माण किया जा रहा था। यहाँ पे जो किला बनाया गया उसको फोर्ट विलियम किला के नाम से जाना जाता है, फोर्ट विलियम के नाम से जाना जाता है, किला विलियम किला के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप तीनों शहरों को बता सकते हो, मद्रास को, बंबई को, कलकत्ता को, और उसके बेसिस पे आपको प्रेसिडेंसी नगरों के बारे में समझ में आ जाता है किस तरह से विकास हुआ। यहाँ पे आप उसको एक्सप्लेन करके लिख सकते हो। क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन में हम कहते हैं कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह में ने नगरीय शहर जीवन को किस प्रकार से बदल दिया, ठीक है, किस प्रकार से महत्वपूर्ण बदलाव आया उसके अंदर में, और लखनऊ के संदर्भ में विवेचना कीजिए। अब देखो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह को हम प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के तौर पर जानते हैं। इसके बाद से बहुत सारी चीजें बदली। ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन खत्म हो गया, क्वीन के हाथ में शासन चला गया। जो अंग्रेज थे अठारह सौ सत्तावन से पहले तक वो ये सोच रहे थे कि कभी भी ये जो लोग हैं, इंडियन लोग हैं, कभी भी इनके अंदर इतनी हिम्मत नहीं आएगी कि हमारे ऊपर हमला कर सकें, हमारे लिए हमारे खिलाफ कुछ बोल सकें। पर अठारह सौ सत्तावन के बाद उनके अंदर में ये सबक मिला कि भैया हम बहुत कमज़ोर हैं, अगर ये थोड़ा सा और जान लगा देते अठारह सौ सत्तावन में तो शायद हमारा यहीं पे ख़त्म हो जाता और यहीं पे सत्ता खत्म होकर हम अपने घर निकल चुके होते। पर वो किसी तरीके से जीत गए, तो उनको ये समझ में आया, तो जितने भी भवनों का निर्माण किया गया वो किलेबंद तरीके से किया गया। नगरों का जो निर्माण किया जा रहा था उसके अंदर में श्वेत और अश्वेत नगरों के तौर पर बांटा गया। इसका रीजन एक तो ये था कि भाई सुरक्षा की दृष्टि से, और दूसरा चीज़ ये था कि जो महामारी बीमारियां फैल रही थी उसकी दृष्टि से नए नए नगरों का उदय होना शुरू हुआ, ठीक है। सत्ता के एक केंद्र ना रहकर, ठीक है, जो मतलब जो भी केंद्र थे, मतलब जो चाहे आप उनके हिसाब से जो भी केंद्र बनाए गए थे कि मुंबई, चेन्नई, कोलकाता, ये तो उसको कई जगहों पे बांटा गया, ठीक है। आर्थिक तौर पर संपन्न हो, चीज़ों चीज़ें विकसित हों, ठीक है, हर चीज़ यहाँ से मिल सके, क्योंकि अठारह सौ सत्तावन में क्या हुआ था, जो उनकी सैनिक टुकड़ी थी उनके पास अवेलेबल नहीं थी और वो दूसरी जगह से फोर्स आने में टाइम लगने वाला था, जब तक वो पहुँचती जब तक तो खत्म हो चुका होता खेल इनका, पर वो किसी तरह से जीत गए बस, ठीक है। तो यहाँ पर ये भी चीज़ देखा गया कि भैया ये हमारी गलती थी तो इसको इंप्रूव करना है, तो उसके लिए अलग अलग तरीके से किया गया। लखनऊ की अगर आप स्पेशली बात करो कि लखनऊ का किस तरह का संदर्भ रहा, तो लखनऊ की जो इस उत्पत्ति है दो पहाड़ियों के बीच में मानी जाती है, गोमती नदी के तट पर हुई थी लखनऊ की उत्पत्ति, ठीक है। जो लखनऊ है दक्षिण गोंडा और उत्तर के अयोध्या के बीच में मध्य में स्थित है, ठीक है। जो लखनऊ शब्द की शब्द की उत्पत्ति है वो रामायण से मानी जाती है। जो रामायण में राम जी के भाई थे लक्ष्मण जी, ठीक है, तो लक्ष्मण जी, श्री लक्ष्मण जी के ना नाम से लखनऊ बना है ये माना जाता है। इसको लक्ष्मणपुरा, ठीक है, लखनऊपुर, लखनपुर, ठीक है, लक्ष्मणपुरन करके नाम से अलग अलग नामों से इसको जाना जाता है। ये नवाबों के शहर के तौर पे भी देखा गया, ठीक है। यहाँ पे कई तरह के नवाबों द्वारा शासन किया गया और ये नवाब जितने भी उदय होते हैं, ये जब मुगल सत्ता खत्म होने के कगार पे आती है, ठीक है, जब मुगल सत्ता कमजोर पड़ती है, तब यहाँ पे नए नए नवाबों का उदय देखा जाता है, ठीक है। तो ये पूरा यहाँ पे आप बता सकते हो लखनऊ शहर के संदर्भ में भी कि किस तरह से परिवर्तन हुआ शहरों के अंदर में, क्या चीज़ें रहीं। अठारह सौ सत्तावन के बाद ही वहाँ पे जो मुगल सत्ता का अंत होता है और उसके बाद ही नवाबों का उदय होता है, तो लखनऊ शहर का वहाँ पे डिस्क्राइब आप अच्छे से कर सकते हो। तो दोस्तों ये वाला जो Question Paper था यहीं पर ख़त्म होता है हमारा, ठीक है। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताएं, और एक रिक्वेस्ट करूंगा आप सभी स्टूडेंट से, ठीक है, तो जो भी स्टूडेंट्स वीडियो देख रहे हैं, अगर वो फर्स्ट टाइम है, वीडियो अच्छी लग रही है, उन्हें समझ में आ रहा है, हमारे जो पढ़ाया हुआ है उनके लिए हेल्पफुल है, ठीक है, उनको लगता है वैल्यूबल है, तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। और जो भी आपका ग्रुप है, आपके फ़ोन में अगर चार पांच ग्रुप हैं, जो भी ग्रुप है, अगर लगता है वो स्टडी वाले ग्रुप है, अगर कोई स्टूडेंट है जो MA History पढ़ रहा है या पढ़ने में इंटरेस्टेड है या फिर कुछ और किसी और भी सब्जेक्ट के बारे में जानकारी चाहिए उसे, तो हमारे चैनल का लिंक जरूर उसके साथ शेयर करें, क्योंकि अगर आप बाहर से क्लासेस लेते हो, कोई गाइड करने वाला आज के समय में है नहीं प्रॉपर तरीके से जो आपको समझा सके, तो यहाँ पर अगर आपको फ्री में मिल रहा है तो ज़रूर उसका वैल्यू दूसरे को भी पहुँचाएँ, उसकी बेनिफिट दूसरे तक भी पहुँचाएँ, और उसके लिए मैं बहुत ज़्यादा थैंकफुल रहूँगा कि आप ऐसा कर रहे हैं। तो friends thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, और ऑल द बेस्ट आप सभी स्टूडेंट्स को जिनका भी Exam है, ठीक है, अपना Exam सही से कीजिए, ठीक है, अच्छे नंबर आएंगे आपको। मैं ट्राई करूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा और Question Paper को मैं सॉल्व करवा सकूँ। तो friends bye bye, take care, all the best.